गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर आई है 112। लेबल कीजिए, EVS की है, क्लास डेट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपका मनपसंद खाना देखकर आपके मुंह में पानी आ गया हो? क्या आपने कभी सोचा है कि आपका मनपसंद खाना मुंह में जाने के बाद पेट तक कैसे पहुंचता है? दरअसल खाने का असली सफ़र मुंह में जाने के बाद ही शुरू होता है। आइए इस बारे में आगे और चर्चा करते हैं। यहाँ देखिए, आपको एक कविता दी गई है। स्वादिष्ट भोजन मुंह में डालो, दांत से फिर चबा कर खा लो, खाते खाते आई राल, खाना चला ग्रस नली के पार, खाना धीरे धीरे नीचे आए, पेट में जाकर पेट भर जाए, छोटी आंत खाना पचाए, पच के खाना आगे जाए, बड़े आंत से होते होते मल द्वार अपचित भोजन बाहर भगाए। ठीक है, तो आई बात समझ में? नहीं आई बात समझ में? चलिए मैं आपको समझा देती हूँ। यहाँ बताते हैं कि जब हम खाना खाने, यहाँ देखिए लिखा है कविता के आधार पर पंचतंत्र से संबंधित जो अंग हैं उनके नाम लिखिए। तो देखिए, सबसे पहले हमने खाना कहाँ से खाया? मुंह से। तो ये फर्स्ट नंबर पे क्या हो गया आपका? मुंह। फिर खाते खाते हमारा खाना कहाँ जाता है? ग्रस नली में जाता है, फूड पाइप में जाता है। ठीक है, वहाँ से होते हुए हमारा खाना कहाँ पहुँचता है? पेट में पहुँचता है। पेट में जाकर हमारा पेट भर जाता है और खाना डाइजेस्ट होना शुरू हो जाता है, खाना पचना शुरू हो जाता है। ठीक है, फिर खाना पचते पचते कहाँ जाता है हमारा खाना? छोटी आंत में जाता है। हम्म, तो ये होती है आपकी छोटी आंत। ये देखिए यहाँ आप लिखिए, छा में ओ की मात्रा, टाटा में की मात्रा, छोटी आंत। ठीक है, चौथे नंबर पे है ये। उसके बाद क्या होता है, फिर खाना आगे बढ़कर बड़ी आंत में जाता है। तो ये जो है ये वाली ये बड़ी आंत है, ये देखिए यहाँ लिखा बड़ी आंत, ऐसे यहाँ लिख लीजिए। और सबसे लास्ट में जो ये है ये आपका मल द्वार है। ठीक है, जहाँ से जो खाना हमारा डाइजेस्ट नहीं होता वो यहाँ से निकल जाता है, मल द्वार कहते हैं इसे। ठीक, तो ये है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ लिखा है, आपने ऊपर दी गई कविता से सीखा कि पाचन क्रिया यानी डाइजेस्टिव सिस्टम में बहुत से अंग सहायता करते हैं।
प्रति एक अंक का मिलान उनके द्वारा किए जाने वाले कार्यों से कीजिए। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, जो अंग जो काम करता है उसको उससे मिलाते हैं। ठीक है, चलिए तो देख कर मिलान करते हैं इसका हम लोग। देखिए बच्चों, मैंने यहाँ ना नंबर लिख दिए हैं ताकि आपको भी प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि यहाँ जगह कम है बेटा, है ना। तो क्या होगा, मिलना अगर मैं मिलान करूँगी तो खिचड़ी पक जाएगी। हम्म, अब मैं यहाँ बोलती हूँ, यहाँ से मैच करिएगा आप। नंबर वन पे क्या है, मुँह। तो मुँह कहाँ पे, ये देखिए ये रहा, इसका क्या है, इसमें भोजन के बड़े टुकड़ों को छोटे छोटे करके तोड़ दिया जाता है। नंबर टू क्या है, ग्रसनली। ग्रसनली से हम क्या करते हैं, इसके द्वारा भोजन पेट में जाता है। तीसरा क्या है, पेट। तो क्या लिखा है, ये भोजन को अवशोषित करता है, ऑब्जॉर्ब करता है। फिर आती है छोटी आंत। छोटी आंत का क्या काम होता है, ये पाचक रस की सहायता से भोजन को पचाने में मदद करती है। फिर आती है बड़ी आंत। तो बड़ी आंत के द्वारा खाने और पानी, खाने में से पानी को अलग किया जाता है। और फिर लास्ट में आपका आता है मल द्वार। तो मल द्वार का क्या काम होता है, इसके द्वारा अपचित भोजन जो है वो शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। ठीक है, मैच कर लेंगे। अगर आप मैचिंग करना चाहें मैचिंग कर सकते हैं, नहीं तो जैसे जैसे मैंने आंसर लिखे ना, जैसे मुंह तो मुंह के आगे यहाँ पे आप यही वाला आंसर लिखिए जो मुंह का है। ठीक, आगे चलते हैं। अब यहाँ देखिए लिखा है, बच्चों जब हम कहते हैं कि हमारे मनपसंद खाने को देखकर हमारे मुंह में पानी आ गया, तो क्या आप जानते हैं उस पानी को क्या कहते हैं? हाँ, उस पानी को हम लोग लाल कहते हैं। यही लाल हमारे भोजन को नम करने में सहायता करती है। आई बात समझ में? अब देखिए यहाँ लिखा है, ऊपर दिए गए चित्र को देखकर पाचन तंत्र बनाइए और अपने अध्यापक और अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो बेटा इसकी वीडियो मैंने दूसरे चैनल पर अपलोड कर दी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर है, अगर आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, चलिए तो आज की वीडियो का हम ये खत्म करते हैं। आज की worksheet में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.